आज 26 December 2021 अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज्ड कोर्स है 17 दिसंबर 89 मधुबन। टाइटल ही आज का है सदा समर्थ कैसे बने। सदा समर्थ यानी पावरफुल कैसे बने। सारा खेल ही पावरफुल बनने का है। तो पावरफुल बनने के लिए प्रॉब्लम कहाँ आती है? क्योंकि व्यर्थ बहुत चलता है। जब हम व्यर्थ पे जीत पा लेते हैं तो समर्थ बन जाता है, पावरफुल बन जाता है। तो बाबा ने क्या देखा आज कि बच्चों में नेगेटिविटी तो नहीं है, काम महाशत्रु है, पता लग गया, उस पे तो जीत पा ली। फिर बाबा ने एग्जाम्पल दिया, क्रोध भी तो महाशत्रु है, क्रोध पर तो विजय पा लेते हैं, फिर कहते हैं थोड़ा रोब तो रखना पड़ता है। तो बाबा ने कहा वो भी तो आज्ञा नहीं है बाबा की। तो बाबा की अमृत वेले से लेकर रात तक हर कर्म के लिए आज्ञाएं मिली हुई हैं। तो वहां देखो कि हम कहां कहां अवज्ञाएं करते हैं। जहां जहां अवज्ञाएं करेंगे वहां वहां समर्थी खत्म हो जाएगी। तो करना क्या है? हर कदम पर आज्ञाकारी रहना है। तो कौन कौन सा है, बाबा ने अंदर बताया है उसके बारे में, कहाँ कहाँ कैसे कैसे रहना है। और सदा ही व्यर्थ को समर्थ में परिवर्तन करना है। उसके लिए बाबा ने कहा अपने आप को इतना बिजी रखो, इतना बिजी रखो, स्थूल में भी और सूक्ष्म में भी। जहां खाली होंगे, फ्री होंगे, वहीं से माया आ जाएगी। तो इतना अपने आप को बिजी रखना है।
क्योंकि आप वी वी वी, बाबा कहते जितने मर्जी वी लगा लो इतने वेरी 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 इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि आप विश्व को परिवर्तन करने वाले हो, विश्व परिवर्तक हो, आधार मूर्त हो। आपसे बड़ा वीआईपी कोई दुनिया में नहीं है। तो बस आपने अपनी दिनचर्या को स्थूल में भी और सूक्ष्म में भी सेट करना है। और जब हम बाबा की आज्ञाओं पे चलेंगे तो परमात्मा की दुआएं मिलेगी। करना क्या है? सिर्फ हाँ जी का पाठ पक्का रखना है। स्थूल दुनिया में भी हाँ जी के पाठ से कितनी दुआएं मिलती है, पर यहाँ तो है परमात्म दुआएं जो आपको सदा ही डबल लाइट उड़ती कला में ले जाती है। और आज्ञा करने से विल पावर आ जाती है। ये बाबा ने स्पेशल आज पे बात बोली है। तो विल पावर आने से क्या होता है, वो आपको वरदान के रूप में मिल जाती है, वर्षे के रूप में मिल जाती है। उससे क्या होता है, सारी पावर, जब विल पावर आ जाती है तो सारी पावर सहज ही आ जाती है। तो इससे सारी प्राप्तियां इजीली हो जाती हैं। तो उसके लिए फिर लास्ट में बाबा ने बोला कि आप चित्रकार हो, अपना भी चरित्र बनाओ, का चरित्र बनाओ, अपना चरित्र देखो, उसका चित्र बनाओ और दूसरों को भी सिखाओ कि कैसे चित्र बनाते हैं। जब चित्र बनाना सीख जाएंगे, अपना भी दूसरों को भी चित्र बनाना सिखा देंगे अपने जीवन का, तो सदा ही समर्थ आत्मा बन जाएंगे। ठीक है, तो अभी हम, और बाबा ने कहा बैलेंस चाहिए, जहां बैलेंस होगा वहीं ब्लेसिंग मिलेगी और लाइफ ब्लेसफुल बन जाएगी। तो बैलेंस में बाबा ने एग्जाम्पल दिया बालक और मालिक बनने का। कहाँ बालक बनना है और कहाँ मालिक बन के कहना है। और जहाँ मालिक बन के कहना है वहाँ चेक करो बालक तो नहीं बने, और जहाँ बालक बनना है वहाँ मालिक बन के ऑर्डर तो नहीं किया, ये चेक करो। तो कैसे चेक करना है, बहुत सुंदर तरीके से बाबा ने समझाया है। तो बाबा के मुख से ही हम सुनेंगे।
तो टाइटल है, दोबारा शुरू करेंगे विस्तार में, सदा समर्थ कैसे बने, सदा पावरफुल कैसे बने। सुनेंगे बाबा के मुख से। आज समर्थ बाप, पावरफुल बाप अपने चारों ओर के मास्टर समर्थ बच्चों को देख रहे हैं। जो बाप समान बच्चे पावरफुल बने हैं उन बच्चों को देख रहे हैं। कहाँ बैठे हैं वो? यहीं बैठे हैं ना पावरफुल बच्चे। आपको भी बाबा देख रहे हैं ना, तो ध्यान रखना, पूरी फोकसिंग रखना। एक है सदा समर्थ और दूसरे हैं कभी समर्थ कभी व्यर्थ की तरफ न चाहते भी आकर्षित हो जाते। क्यों? क्योंकि जहां समर्थ स्थिति है, जहां पावरफुल स्थिति है, वहां व्यर्थ हो ही नहीं सकता। संकल्प भी व्यर्थ उत्पन्न नहीं हो सकता। न स्थूल में होगा न थॉट आएगा व्यर्थ का। तो बाप दादा देख रहे थे कि कई बच्चों की अब तक भी बाप के आगे फरियाद है, कंप्लेंट्स हैं कि कभी-कभी व्यर्थ संकल्प याद को फरियाद में बदल देते हैं। चाहते बाबा को याद करना, फिर कोई ना कोई कंप्लेंट आई जाती है, बाबा आपने ऐसे नहीं किया, वैसे नहीं हुआ, ऐसे क्यों हुआ, वैसे क्यों हुआ। चाहते नहीं है कंप्लेंट करे, लेकिन आ जाते हैं कंप्लेंट में, फरियाद में। यानी विकल्पों, जो नेगेटिविटी है, विकल्पों की स्टेज को तो मेजॉरिटी ने मेजॉरिटी समय तक समाप्त कर लिया, लेकिन व्यर्थ देखना, व्यर्थ सुनना और व्यर्थ सोचना और व्यर्थ में समय गंवाना, इसमें फुल पास नहीं है। क्यों? क्योंकि अमृत वेले से सारे दिन की दिनचर्या में अपने मन और बुद्धि को समर्थ स्थिति में स्थित करने का प्रोग्राम सेट ही नहीं करते, इसीलिए अपसेट हो जाते हैं। प्रोग्राम सेट करेंगे तो सेट रहेंगे, प्रोग्रामिंग नहीं रखेंगे तो अपसेट हो जाते हैं। तो अपसेट के कारण क्या है? अपनी दिनचर्या की प्रॉपर प्रोग्रामिंग नहीं करते। जैसे अपने स्थूल कार्य के प्रोग्राम को, सारे दिन की दिनचर्या को दिनचर्या प्रमाण सेट करते हो, अभी वो करना है, फिर वो करना है, फिर वहां जाना है, फिर वहां जाना है। ऐसे अपनी मनसा, थॉट पावर, समर्थ स्थिति का प्रोग्राम सेट करेंगे तो स्वतः ही कभी अपसेट नहीं होंगे। मन को क्या सोचना है, क्या नहीं सोचना है, इसकी भी प्रोग्रामिंग देनी है, क्योंकि मन पानी की तरह, पानी को, पानी क्या करता है, ऊपर से नीचे खुद ही बहता रहता है। पानी को ऊपर चढ़ाने में जोर लगता है। ऐसे हमारे थॉट भी, उसने क्या बोला, वो क्या बोला, ऐसे चल रहते, बहते रहते विचार। और सारी बीमारियां आने का कारण ही वेस्ट थॉट्स हैं, बिना ऑर्गेनाइज्ड किए मन को चलाना। तो प्रोग्रामिंग देनी है थॉट को, क्या सोचना है, क्या नहीं सोचना है। ऐसे अपनी मनसा समर्थ स्थिति का प्रोग्राम सेट करेंगे तो स्वतः ही ऑटोमेटिकली कभी अपसेट नहीं होंगे। अब जितना अपने मन को समर्थ संकल्पों में, पॉजिटिव थॉट्स में, पावरफुल थॉट्स में, पर्पसफुल थॉट्स में बिजी रखेंगे तो मन को अपसेट होने का समय ही नहीं मिलेगा। आजकल की दुनिया में बड़ी पोजीशन वाले, जिन्हों को वीआईपी या आईपी कहते हैं, वो सदा important person, very important person कहते हैं, वो सदा अपने कार्य की दिनचर्या को समय प्रमाण सेट करते हैं। पूरी डायरी होती है, इस समय क्या, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो आप कौन हैं? बाबा पूछ रहे आप कौन हो?
वो भल वीआईपी है, लेकिन सारे विश्व में ईश्वरीय संतान के नाते, ब्राह्मण जीवन के नाते आप कितनी भी V I V very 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 V मैंने वेरी आगे लगा दो तो भी कम है। वो तो V V P V I P है, आप कहते हैं कितने भी वी वी लगा दो उतने भी कम है। क्यों? क्योंकि आपके आधार पर विश्व परिवर्तन होता है, यानी आप विश्व के नव निर्माण के आधार मूर्त हो। हमने इस कलयुगी दुनिया को सतयुगी बनाना है, विकारी दुनिया को निर्विकारी बनाना है, नरक को स्वर्ग बनाना है। तो बेहद का ड्रामा, बेहद के ड्रामा के अंदर हीरो एक्टर हो और हीरे तुल्य जीवन वाले हो, तो कितने बड़े हुए? ये शुद्ध नशा समर्थ बनाता। मैं कौन, कितना V V V V I P हो, ये अंदर नशा रहेगा, ये शुद्ध नशा है। शुद्ध नशा में जो बाबा ने आपको कह रहे हैं वो शुद्ध है, वो आपको पावरफुल बनाता है। और देह अभिमान का नशा, मेरी ये पोस्ट है, मेरी ये पोजीशन है, दुनियावी पोस्ट, ये आपको नीचे ले आता है। तो आपका आत्मिक रूहानी नशा है, इसलिए नीचे नहीं ले आता, सदा ऊंची उड़ती कला की ओर ले जाता है। तो, तो व्यर्थ तरफ आकर्षित होने का कारण क्या है? वेस्ट में क्यों जाता है हमारा मन? अपने मन बुद्धि की दिनचर्या सेट नहीं करते हो। तो मन को बिजी रखने की कला संपूर्ण रीति से सदा यूज नहीं करते हो। क्या सोचना है, इसको सदा इसमें ज्यादा बिजी नहीं रखते हो। एक बात तो क्या सोचना है, ऐसे ही सोचते रहते हैं। किसी ने कुछ कह दिया, सोचने लग गए। दूसरी बात, बाप दादा ने अमृत वेले से लेकर रात के सोने तक मनसा, वाचा, कर्मना और संबंध संपर्क में कैसे चलना है, कैसे रहना है, सबके लिए श्रीमत या ये कहो आज्ञा दी हुई है अमृत वेला से ही कि मनसा में क्या समृद्धि में रखना है। ये हर कर्म में अपनी मनसा स्थिति का डायरेक्शन या ये कहो आज्ञा मिली हुई है। अमृत वेला में क्या थॉट रखना है, जैसे स्वमान में रहना है तो वो स्वमान में रहते हो। अगर स्वमान में नहीं रहते, आज का बाबा ने क्या स्वमान दिया है, अपने को सेल्फ रिस्पेक्ट देकर नहीं बैठते हो, तो कैसा अमृत वेला होगा? आप सब आज्ञाकारी बच्चे हो ना, वह बन रहे हो, क्या कहोगे? आज्ञाकारी अर्थात बाप के संबंध से बाप के फुल स्टेप लेने वाले, या ये कहो कदम के ऊपर कदम रखने वाले। एक तुम्हारा उससे संबंध क्या है अमृत वेला में? वो बाप है मेरा, जो बाबा ने कहा करने के लिए मुझे वही करना है। और दूसरा नाता क्या है? सजनियों का, वो साजन भी है। तो सजनी भी क्या करती है, उनको क्या शिक्षा मिलती है? साजन के कदम ऊपर कदम चलो। तो आज्ञाकारी अर्थात बाप दादा के आज्ञा रूपी कदम पर कदम रखना। बाप दादा ने जो किया मुझे सिर्फ और सिर्फ वही करना है। ये सहज है या मुश्किल है? पूछ रहे बाबा, कहाँ कदम रखें, ठीक है वह नहीं, ये सोचने की भी जरूरत नहीं। जो बाबा ने कर दिया वैसे कर लो। बाबा कहते अगर गलत भी किया है मैं ठीक कर दूंगा, उसकी चिंता ना करो।
है सहज, लेकिन सारे दिन में चलते चलते कोई ना कोई आज्ञाओं का उल्लंघन हो ही जाता है। बातें छोटी छोटी होती है, लेकिन अवज्ञा होने से थोड़ा थोड़ा बोझ इकट्ठा हो जाता है। आज बाबा बड़ी डीप में जा रहे हैं। बात तो बाबा की मानते हो, थोड़ी भी बात नहीं मानी, वो क्या हो गया? बोझा चढ़ गया, बोझा चढ़ गया, वो बोझिल हो रहे हैं। अब आज्ञाकारी को सर्व संबंध से परमात्म दुआएं मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि ये नियम है। साधारण रीति भी कोई किसी मनुष्य आत्मा के डायरेक्शन प्रमाण हाँ जी कहकर, हाँ जी ठीक है जी, ठीक है जी, हाँ जी का पाठ है ना, हाँ जी कह करके कार्य करते हैं, तो जिसका कार्य करते उसके द्वारा उसके मन से उनको क्या मिलता है? दुआएं जरूर मिलती है। आज्ञाकारी को, हाँ जी के पाठ वाले को दुआएं जरूर मिलती है। दुआएं मांगने से नहीं मिलती, आज्ञाकारी को दुआएं स्वतः ही मिलती है। और ये तो परमात्म दुआएं हैं, और परमात्म दुआओं के कारण आज्ञाकारी आत्मा सदा डबल लाइट उड़ती कला वाली होती है। उड़ती कला कैसे है? डबल लाइट कैसे रहते हैं आप? सिर्फ आज्ञा मानने से। साथ साथ आज्ञाकारी आत्मा को आज्ञा पालन करने के रिटर्न में बाप द्वारा विल पावर विशेष वरदान के रूप में, विशेष वर्षे के रूप में मिलती है। बाप ने सिर्फ बात ही मानी और आपको विल पावर आ गई। कैसे आई? ऐसे वरदान, अब मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, और ऐसे वसीयत आपको मिल गई। बाप सब पावर्स विल में बच्चे को देते हैं, इसलिए सर्व पावर्स सहज प्राप्त हो जाती है। सिर्फ बाबा की हाँ जी का पाठ करना है, सारी शक्तियां ऑटोमेटिकली आ जाती है। तो ऐसे विल पावर प्राप्त करने वाली आज्ञाकारी आत्मा वर्षा, वरदान और दुआएं, ये सब प्राप्तियां कर लेती है, जिस कारण, जिस कारण सदा खुशी में नाचते, वाह वाह के गीत गाते उड़ते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनका हर कर्म उनको प्रत्यक्ष फल प्राप्त कराता है। प्रत्यक्ष फल क्या है? खुशी। अगर आपको बाबा के काम के, जब बाबा ने आपको आज्ञा दे दी, उसके प्रमाण कार्य कर लिया और एकदम इंस्टेंट आपको खुशी मिलेगी। अगर आपको इंस्टेंट खुशी मिली तो समझ लो अगला भी जन-, जमा हो गया। अगर उस समय खुशी नहीं मिली, अगला भी जमा नहीं हुआ। अगला जमा, जमा हो गया, उसका तरीका क्या है, कैसे पता चलता है? इंस्टेंट खुशी मिलना। अब कर्म है बीज, कर्म है बीज। जब बीज शक्तिशाली है, बाबा ने कहा कर्म करने के लिए, किसने कहा है? बाबा ने कहा है, अब वो कर्म कर दो। तो बाबा ने कहा पावरफुल होगा वो, तो आपने कर्म किया। अब कर्म जो आपने किया वो है बीज। जब बीज शक्तिशाली है तो फल भी ऐसा ही मिलेगा ना। तो हर कर्म का प्रत्यक्ष फल बिना मेहनत के स्वतः ही प्राप्त होता है। मेहनत तो नहीं की, सिर्फ बाबा ने कहा बच्चा कर दो और आपने कर दिया। समर्थ ने कहा समर्थ हो गया। जैसे फल की शक्ति से शरीर शक्तिशाली रहता है, ऐसे कर्म के प्रत्यक्ष फल की प्राप्ति के कारण आत्मा सदा समर्थ रहती है। कर्म क्या, कर्म से क्या हुआ? समर्थी आ गई। जैसा कर्म वैसी पावर। तो सदा, तो सदा समर्थ रहने का दूसरा आधार है सदा और स्वतः आज्ञाकारी बनना। सिर्फ आज्ञा ही माननी है, पावरफुल खुद ही बन जाएंगे, समर्थ खुद ही बन जाएंगे। तो ऐसी समर्थ आत्मा सदा सहज उड़ते हुए अपनी संपूर्ण मंजिल, कौन सी हमारी संपूर्ण मंजिल? बाप के समीप स्थिति को प्राप्त करती है। बाप समान बन गया आप, बाबा ने जो कहा आपने कर दिया, बाप समान स्थिति होगी आपकी।
तो व्यर्थ तरफ आकर्षित होने का कारण क्या हुआ? अवज्ञा। आज्ञा को नहीं माना पूरी तरह आपने, वो होगी अवज्ञा। उससे क्या हुआ? वेस्ट, वेस्ट चलना शुरू हो गया आपका। तो व्यर्थ तरफ आकर्षित होने का कारण क्या हुआ? अवज्ञा। अब बड़ी बड़ी अवज्ञा नहीं करते हो, बड़ी बड़ी अवज्ञा नहीं करते हो, छोटी छोटी तो हो ही जाती है। जैसे अब देखो कौन सी अवज्ञा करते हैं हम, बड़े ध्यान से सुनना। जैसे मुख्य पहली आज्ञा है पवित्र बनो, यानी काम विकार पर जीत पाओ, काम जीत बनो। अब इस आज्ञा को पालन करने में मेजोरिटी पास हो जाते, काम विकार में नहीं जाते, मेजोरिटी पास है। भोली भाली माताएं भी इसमें पास हो जाती है। तो बात, अब जो बात दुनिया असंभव समझती उसमें पास हो जाते। सन्यासी भी क्या कहते हैं, पवित्रता आग और कबूस इकट्ठे रह ही नहीं सकते, उसमें भी पास हो गए, विकारों में नहीं जाते। लेकिन उनका दूसरा भाई क्या है? क्रोध। उसमें कभी-कभी आधा फेल हो जाते हैं। फिर होशियार भी बहुत है, कई बच्चे कहते हैं क्रोध नहीं किया लेकिन थोड़ा रोब तो दिखाना ही पड़ता है, क्रोध नहीं आता, थोड़ा रोब रखता हूं। बाबा कहते जब असंभव को संभव कर लिया, पहला विकार काम विकार है, उस पर जीत पा ली, अरे ये तो उसका छोटा भाई है, तो इसको, तो इसको रोब रखने को आज्ञा कहेंगे या अवज्ञा? क्या कहेंगे इसको? आज्ञा की अवज्ञा? अवज्ञा होगी ना, रोब भी, आंख भी नहीं दिखाते किसी को, अवज्ञा तो कर ली ना। और चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल, <laughs> इससे भी छोटी अवज्ञा, अमृत वेले का नियम आधा पालन करते हो। अमृत वेले का नियम आधा पालन करते हो। कैसे? उठ करके बैठ तो जाते हो, लेकिन जैसे बाप की आज्ञा है उस विधि से सिद्धि को प्राप्त करते हो, अमृत वेले विधि बाबा ने बताई है कि स्वमान में रहो, सुदर्शन चक्कर पूरा गुम करो। बाबा ने बताया ना सारा कैसे अमृत वेला करना है। अब उस विधि से सिद्धि को प्राप्त करते हो, शक्तिशाली स्थिति अमृत वेले में होती है, यानी स्वीट साइलेंस के साथ साथ कहाँ जाते हैं हम सवेरे अमृत वेले में? परम धाम पहुंच जाते हैं। स्वीट साइलेंस यहाँ पर है, कोई आवाज नहीं है। स्वीट साइलेंस के साथ साथ निंद्रा की साइलेंस भी मिक्स हो जाती है, थोड़ी थोड़ी नींद भी आती है। बाप दादा अगर ए, हर एक को अपने सप्ताह की टीवी दिखाए, बाबा टीवी देख, बाबा का टीवी ऑन रहता है ऊपर से देखते रहता बच्चे अमृत वेला कैसे कर रहे हैं। बाबा कहते अगर एक हफ्ते का रिकॉर्ड दिखाएं तो बहुत मजा देखने में आएगा। तो आधी आज्ञा मानते हो, आधी आज्ञा क्या है? नेमी नाथ बनते हो, नियम बनाया हुआ अमृत वेला बाबा के रूप में जाना है, उठ के मजबूरी से बैठ जाते हो, लेकिन सिद्धि स्वरूप नहीं बनते हो। सफलता तो नहीं मिली आपको, बैठ तो गए, आधा नमाज आगे, आधी आगे, आगे तो मान लिया आपने, इसको क्या कहेंगे? ऐसी छोटी छोटी आज्ञाएं हैं। फिर अमृत में कितने फेल हुए, कितने पास हुए, सोचना। अब जैसे आज्ञा है किसी भी आत्मा को ना दुख दो ना दुख लो, इसमें भी दुख नहीं देते, दुख देते नहीं हो लेकिन ले लेते हो ना। व्यर्थ संकल्प चलने का कारण ही ये है, व्यर्थ दुख लिया। कैसे दुख लिया? सुन लिया तो दुखी हुए, उसने ना बोला, इतना कुछ बोला मुझे, दुख ले लिया। सुनी हुई बात ना चाहते भी मन में चलती है, ये क्यों कहा, ये ठीक नहीं कहा, ये नहीं होना चाहिए, डैश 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 लगा लो अपनी बातें, क्या क्या सोचते हो। अरे उसने कह दिया ना, अब आपने सोचना है कि नहीं सोचना वो तो आप पे डिपेंड है ना।
तो व्यर्थ सुनने, व्यर्थ देखने की आदत मन को तिरसठ जन्मों से है, द्वापर से शुरू होगी आदत, इसलिए अभी भी उसी तरफ आकर्षित हो जाते हो। अब छोटी छोटी अवज्ञाएं मन को भारी बना देती है। प्रॉब्लम देखो कहाँ है। बाबा ने क्या बोला, गलत उसने किया, आप क्यों सोच रहे हो भाई? आप तो सवेरे अमृत वेला किया है, पावरफुल स्थिति बनाई है, उसको सारी दिनचर्या में उस स्थिति में रहो, पर दूसरे दूसरों को सोच रहे हो, उसने क्या बोला, उसने क्या बोला, उससे क्या हुआ? छोटी छोटी अवज्ञाएं मन को भारी बना देती है और भारी होने के कारण ऊंची स्थिति की तरफ उड़ ही नहीं सकते। ये बहुत गुह्या गति है। जैसे पिछले जन्मों के पाप कर्म, पिछले जन्म में क्या क्या पाप कर्म किए ये तो पता नहीं हमारे को। अब पिछले जन्मों के पाप कर्म बोझ के कारण आत्मा को उड़ने नहीं देते, योग लगता नहीं हमारा, है ना। ऐसे ऐसे इस जन्म की छोटी छोटी अवज्ञाओं का बोझ जैसी स्थिति चाहते हो वैसी अनुभव करने नहीं देता। अमृत वेला अगर आपका योग नहीं लग रहा, पावरफुल स्थिति नहीं है, नींद आ रही है, इस, इस जन्म में भी कोई ना कोई डिसर्विस कर रहे हो, कोई ना कोई बाबा की आज्ञा नहीं मान रहे हो। चेक करो, आज मैंने बाबा की कौन सी बात नहीं मानी जो मुझे अमृत वेले में नींद आ गई। थॉट भी नींद का आ गया तो समझ लो कोई अवज्ञा की है आपने इस जन्म की, पिछले जन्म की नहीं है वो। अब ब्राह्मणों की चाल बहुत अच्छी है, ब्राह्मणों की चाल बहुत अच्छी है। बाप दादा पूछते हैं कैसे हो, तो क्या कहेंगे सभी? बहुत अच्छे हैं, ठीक है। फिर जब पूछते हैं कि जैसी स्थिति होनी चाहिए वैसी है, तो चुप हो जाते हैं, तो चुप हो जाते हैं। इस कारण ये अवज्ञाओं का बोझ सदा समर्थ बनने नहीं देता। तो आज यही स्लोगन याद रखना, तो आज यही स्लोगन याद रखना, ना व्यर्थ सोचो, ना व्यर्थ देखो, ना व्यर्थ सुनो, ना ही व्यर्थ बोलो, ना व्यर्थ कर्म में समय गवाओ। सोचना, बोलना, करना, कुछ नहीं करना। कोई किसी ने कुछ कह दिया उसके बारे में सोचना ही नहीं, बोलना भी नहीं, नो आर्गुमेंट्स, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमें बाबा ने क्या बोला है, मुझे उसी प्रमाण सोचना है, बोलना है, करना है। आप बुराई से तो पार हो गए, है ना, नेगेटिविटी नहीं आप में, काम विकार वगैरह नहीं आप में, क्रोध नहीं आप में। अब ऐसी आज्ञाकारी चरित्र का चित्र बनाओ, अपना चित्र बनाओ, मैं कितना आज्ञाकारी हूँ, कहाँ कहाँ मैं जो बाबा ने सोचने के लिए कहा है, जिस स्वमान में मैंने अपने को टिका के रखा है, मैं उस स्वमान में कितना दिन सारा दिन रहा। इसको कहते हैं सदा समर्थ आत्मा। फिर बाबा ने कहा सभी टीचर्स आर्टिस्ट हो, चित्र बनाना आता है तो अपना श्रेष्ठ चरित्र का चित्र बनाना आता है ना। अपनी एक्टिविटी सारा दिन चेक करो, इसका चित्र बनाओ। तो बड़े ते बड़े चित्रकार वही हैं जो हर कदम में चरित्र का चित्र बनाते रहते हैं। इसी चरित्र का चित्र बनाने के कारण ही आपके जड़ चित्र आधा कलम चलते हैं। जो हमने इस समय काम किया संगम युग पर, यही भक्ति मार्ग में आपके चित्र आपको दिखा रहे हैं। आप ही की चित्रों द्वारा प्रदर्शनी हो रही है पूरे भक्ति मार्ग में। तो टीचर्स अर्थात बड़े ते बड़े चित्रकार। कौन है टीचर? बड़े ते बड़े चित्रकार, आर्टिस्ट। तो बाबा ने कहा अपना भी चित्र बनाते और अन्य आत्माओं को भी चित्रकार बना देते हो, यानी औरों के भी श्रेष्ठ चरित्र बनाने के निमित्त टीचर्स हो। खुद को भी पावरफुल बनाना है, दूसरों को भी बनाना है। इसी में ही बिजी रहते हो ना। फिर बाबा ने पूछा फुल बिजी रहो, फुल बिजी रहो। एक सेकंड भी मन बुद्धि को, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन, एक सेकंड भी मन बुद्धि को फुर्सत में रखा तो व्यर्थ संकल्प अपनी तरफ आकर्षित कर लेंगे। चेकिंग करनी है। व्यर्थ क्या है? व्यर्थ क्या है? समर्थ का अभाव। अंधेरा क्या है? रोशनी का अभाव। रोशनी जगा दो, एक लाइट जगा दो, अंधेरा खत्म हो जाएगा। ऐसे वेस्ट क्यों चल रहा है? आपके पास समर्थ नहीं है, बाबा की मुरलियों पर अटेंशन नहीं है, अमृत वेले किस स्वमान में रहे वो याद ही नहीं रहा सारा दिन। सुनाया ना कि सेवा का प्रत्यक्ष फल सदा प्राप्त हो, यही निशानी है सदा आज्ञाकारी आत्मा की। क्या आज्ञाकारी आत्मा की निशानी? जो सेवा की उसका प्रत्यक्ष फल सदा प्राप्त हो। सेवा का प्रत्यक्ष फल क्या है? सेवा की खुशी। बाबा ने कहा बच्चे करो, एकदम बाबा का काम करने पर खुशी मिली। ये क्या है निशानी? सदा आज्ञाकारी आत्मा की। कभी सेवा का फल प्रत्यक्ष मिलता और कभी नहीं मिलता। सेवा की खुशी मिली, कभी नहीं मिलती। इसका कारण, इसका कारण कोई ना कोई अवज्ञा होती है। टीचर्स अर्थात अमृत वेले से लेकर रात तक हर आज्ञा के कदम पर कदम रखने वाली। अमृत वेला से ही आपने सवेरे सवेरे अमृत कैसा पिया, क्योंकि सारा दिन तो जहर ही पी रहे हो, तभी तो नाम है अमृत वेला। अमृत वेला से आपकी दिनचर्या कैसे रही, चेक करो। ऐसी टीचर्स हो वह कभी-कभी अलबेलापन आ जाता है, केयरलेसनेस हो जाती है। पूछ रहे बाबा, अलबेला नहीं बनना, इसमें केयरलेस नहीं बनना, जिम्मेवारी के ताजधारी हो। कभी ताज भारी लगता है तो उतार देते हो, बड़ी जिम्मेवारी है ये। ताज उतार दे देते, आप उतारने वाले तो नहीं हो ना।
सदा आज्ञाकारी माना सदा जिम्मेवारी के ताजधारी। पूरी जिम्मेवारी है अपनी भी और बाकी बच्चों की भी जिम्मेवारी आपकी है। उनको भी अमृत वेले उठाना, उनका भी अमृत वेला पावरफुल बनाना, तब ताज मिलेगा। टीचर तो सभी हैं, लेकिन इसको कहते हैं योगी टीचर, योगी टीचर, योगी और योगी टीचर। टीचर्स, आप सुनो, टीचर्स, टीचर्स कभी कंप्लेंट नहीं कर सकती। टीचर्स कभी कंप्लेंट नहीं कर सकती। औरों को कंप्लीट करने वाली हो, कंप्लेंट करने वाली नहीं। कभी ऐसे पत्र तो नहीं लिखती हो ना, क्या करें, हो गया, होना तो नहीं चाहिए, वो तो समाप्त हो गया ना। पूछ रहे बाबा, वो तो समाप्त हो गया ना। सुनाया था, पत्र लिखो जरूर, मधुबन में पत्र जरूर भेजो, परंतु कैसे पत्र लिखना है? मैं सदा ओके हूं। ओके, कितना अच्छा वर्ड है। ओ मैंने और के मैंने, ओ मैंने जीरो क्या है? शिव बाबा। के मैंने किंगडम, विश्व की राजधानी मिल गई, क्या चाहिए और? बाबा मिला और विश्व की राजधानी मिल गई, और क्या चाहिए? इसलिए हमेशा बाबा कहते ओ के लिखो, बस ये दो लाइन लिखो। पढ़ने वाले को भी टाइम नहीं, फिर कंप्लेंट करते हो कि बाबा मैंने तो पत्र लिखा था, पत्र का उत्तर ही नहीं आया। वास्तव में सुनो, वास्तव में क्या है? वास्तव में आप सबके पत्रों का उत्तर बाप दादा रोज की मुरली में देता ही है। आप लिखेंगे ओके, और बाप दादा ओके के रिटर्न में कहते हैं, क्या कहते हैं? लास्ट में कहते हैं ना, याद, प्यार और नमस्ते जी। तो ये रिस्पॉन्ड हुआ ना। अब क्योंकि समय को भी बचाना है ना, तो सेवा समाचार लिखो पर शॉर्ट में।
तो समय की भी इकोनॉमी होगी, कागज की भी इकोनॉमी होगी, बचत होगी, पोस्ट की भी इकोनॉमी होगी, लेटर लिखनी पड़ेगी, इनलैंड लेटर लिखना पड़ेगा, उसकी भी बचत होगी। इकोनॉमी हो सकती है ना, बचत हो सकती है ना। अब तीन पत्र तीन पेज में भी लिखा जा सकता है। कोई को विस्तार से लिखने का डायरेक्शन मिलता है तो भल लिखो, लेकिन दो लाइन में भी अपनी गलती की क्षमा ले सकते हो। कोई भी गलती कर दी है, छिपाओ नहीं, लेकिन शॉर्ट में लिखो। कैसे लिखो दो लाइन में? सॉरी बाबा। कितने पत्र लिखते हैं जिनका कोई सॉरी नहीं होता। बाबा को कहो मेरा ये काम कर लो, मेरे को ठीक कर दो, मेरा धंधा ठीक कर दो, मेरी पत्नी को ठीक कर दो, डैश डैश डैश, मेरे पति को ठीक कर दो, डैश डैश डैश। ऐसे पत्र एक बारी नहीं दस बारी भेजते हैं। तो अब तो अब इकोनॉमी के अवतार बनो और बनाओ, बचत करो। भेजा मेरा बहुत खाते हो, अब बचत करो। अच्छा, सभी को ये मेला बाबा मिलन अच्छा लगता है ना? दुनिया वाले कहते दो दिन का मेला और आपका मेला चार दिन का मेला है। बाबा मिलन जाते हैं, चार दिन बाबा मिलन के लिए जाते हैं, है ना, चार पांच दिन रहते हैं यहाँ पर। सभी को पसंद है ना ये मेला बाबा मिलन। अच्छा, फिर अव्यक्त बाप दादा की जोन वाइज बच्चों से मुलाकात। तो कौन सा जोन का टर्न था? बॉम्बे और गुजरात ग्रुप से। इसमें बाबा ने बैलेंस करना सिखाया, कहाँ बैलेंस करना है, किसको बैलेंस करना है। एक तो इकोनॉमी करनी है, बचत करनी है, वेस्ट थॉट नहीं चलाने, सिर्फ समर्थ में रहो। जो सामान रहा है सवेरे अपने अमृत वेला अमने में में अपने सामान में रहे, उसी दिन में सारी दिनचर्या सेट करो अपने। अब बैलेंस कहाँ रखना है? बेहद बाप के, अर्थात बेहद के मालिक के बालक हैं, ऐसे समझते हो।
कि शिव बाबा के हम बच्चे हैं, ऐसे समझते हो। बालक सो मालिक होता है, इसीलिए बाप दादा बच्चों को मालिकम सलाम कहते हैं। बच्चे कौन से हैं? विश्व के मालिक बनने वाले। शिव बाबा कहते हैं मैं विश्व का मालिक नहीं बनता, स्वर्ग का मालिक नहीं बनता, तुम बनते हो। इसलिए बाबा तुम्हारे को सलाम करते हैं। विश्व के मालिक बनने वाले बच्चों सलाम। बेहद बाप के, बेहद के वर्षे के बालक सो मालिक हो। कौन से बालक हो? जो विश्व के मालिक बनने वाले हो। तो बेहद के वर्षे की खुशी भी बेहद होगी ना, लिमिटेड खुशी तो नहीं होगी ना, अनलिमिटेड खुशी होगी। बाप बच्चों को अपने से भी आगे रखते हैं। कैसे? विश्व के राज्य का अधिकारी बच्चों को बनाते हैं, खुद तो नहीं बनते। स्वर्ग में तो बाबा आते नहीं है। तो वर्तमान और भविष्य दोनों अधिकार मिल गए और दोनों ही बेहद हैं। सतयुग में भी हदें तो नहीं होंगी ना, वहां भी लिमिट तो नहीं होगी, हद तो नहीं होगी ना भाषा की, ना रंग की, ना देश की। यहां तो देखो कितनी हदें हैं। बेहद के आकाश को भी हदों में बांट दिया। ये मेरी टेरिटरी में आएगा, यहां से तुम्हारा जहाज नहीं निकलना चाहिए, है ना। कितनी लिमिट्स बना दी हैं, वहां कोई हद ही नहीं होती। तो बेहद का राज्य भाग्य हो गया। लेकिन लेकिन बेहद का राज्य भाग्य प्राप्त करने वालों को पहले इस समय अपनी देह की हद से परे जाना पड़ेगा। बड़ी कॉन्शियस आप में आई हुई है, उससे भी परे जाना पड़ेगा। अगर देह भान की हद से निकले तो और सभी हद से निकल जाएंगे। बॉडी कॉन्शियस से निकल गए तो बॉडी कॉन्शियस अगर आ गई तो काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार सब साथ साथ आ जाएंगे। इसलिए बाप दादा कहते हैं पहले देह सहित देह के सब संबंधों से न्यारे बनो, डिटैच हो जाओ अपनी देह से भी, संबंधों से भी। पहले देह, अपनी देह से डिटैच हो, फिर देह के संबंधी। तो इस देह के भान की हद से निकले हो, बॉडी कॉन्शियस से निकले हो कि मैं शरीर नहीं, मैं तो आत्मा हूं। क्योंकि देह की हद कभी भी ऊपर नहीं ले जाएगी। क्यों? क्योंकि देह मिट्टी है और मिट्टी सदा भारी होती है। कोई भी चीज मिट्टी की होगी तो भारी होगी ना। ये देह तो पुरानी मिट्टी है, इसमें फंसने से क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं। शरीर को मान लो कोई प्रॉब्लम आ गई, सोचते रहो उसके बारे में, क्या मिलेगा सोचने से? तो सदा यह नशा रखो कि बेहद का बाप और बेहद का वर्षा, उसके बालक सो मालिक हूं। जब बालक बनना है, सुनो अब कैसे बालक और कैसे मालिक बन के रहना है, बैलेंस कैसे बाबा ने सिखाया। जब बालक बनना है उस समय मालिक नहीं बनो, और जब मालिक बनना है उस समय बालक नहीं बनो। अब कहाँ बालक और मालिक? जब कोई राय देनी है, कोई आपसे पूछे इसको कैसे काम किया जाए, इसको क्या किया जाए, इसको कैसे करें, जब कोई राय देनी है, कोई प्लानिंग करनी है, प्लान सोचना है या कुछ कार्य करना है, तो मालिक होकर करो, अथॉरिटी से करो। लेकिन जब मेजॉरिटी द्वारा या निमित्त बनी आत्माओं द्वारा, जो निमित्त हैं, जिनकी सेवा की जिम्मेवारी है, उनके द्वारा कोई भी बात फाइनल हो जाती है तो उस समय बालक बन जाओ, उस समय मालिक नहीं बनो। यानी मेरा ही विचार ठीक है, मेरा ही प्लान ठीक है, नहीं, उस समय मालिक नहीं बनो। तो किस समय राय बहादुर बनना है और किस समय राय मानने वाला बनना है, जिसको यह तरीका आ जाता है वो कभी नीचे ऊपर नहीं होता, उसके अंदर थॉट का फ्लक्चुएशन नहीं होगी। किसी ने पूछा कैसे करें, ऐसे ऐसे करो। मान लो किसी का डिसीजन फाइनल हो गया, अच्छा ऐसे करना है, ओके जी ऐसे कर लेते जी, उसी सेवा में तैयार हो जाओ। वो पुरुषार्थ और सेवा में सफल रहता है। सो प्रसाद भी अच्छा रहेगा उसका, सेवा भी अच्छा रहेगा, सब उसको बुलाएंगे, आओ जी आओ सेवा करो। उसका थॉट तो खराब होगा नहीं, कोई डिस्टर्ब हुआ नहीं, मेरी बात क्यों नहीं मानी, उसका पुरुषार्थ भी बहुत अच्छा होगा और सेवा भी बहुत अच्छी होगी। तो अपने को मोल्ड कर सकता है, अपने को झुका सकता है, और झुकने वाले को सदैव ही सेवा का फल मिलता है, और अपने अभिमान में रहने वाले को सेवा का फल नहीं मिलता। तो सफलता की विधि क्या है? विधि से सिद्धि है ना। तो सफलता की विधि है बालक सो मालिक। तो समय पर बालक बनना और समय पर मालिक बनना, ये विधि आती है। अगर छोटी सी बात को बालक के समय मालिक बनकर सिद्ध करेंगे तो क्या होगा? तो मेहनत ज्यादा और फल कम मिलेगा। और जो विधि को जानते हैं, जो इस विधि को जानते हैं और समय प्रमाण, उसको मेहनत कम और फल ज्यादा मिलता है। इस बात समझ लिया कहाँ बच्चा बन के रहना है, कहाँ मालिक बन के रहना है, और वो ही सदा मुस्कुराता रहेगा और स्वयं भी खुश रहेगा और दूसरों को देख करके भी खुश होगा। सिर्फ मैं बड़ा खुश रहता हूं ये नहीं, लेकिन खुश करना भी है, खुश रहना भी है, तब राजा बनेंगे। कौन राजा बनेगा? खुश रहना भी है, खुश करना भी है। यानी अपने को मोल्ड करेंगे तो गोल्डन एज का अधिकार जरूर मिलेगा। अच्छा अच्छा, चारों ओर के सदा समर्थ आत्माओं को, सारी पावरफुल आत्मा बैठी है, और सदा हर कदम में आज्ञाकारी रहने वाले आज्ञाकारी बच्चों को सदा व्यर्थ को समर्थ में परिवर्तन करने वाले विश्व परिवर्तक आत्माओं को और सदा अपने चरित्र के चित्रकार बच्चों को समर्थ बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते जी। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते।
वरदान है स्थूल और सूक्ष्म दोनों रीति से स्वयं को बिजी रखने वाले माया जीत विजयी भव। तो कौन है आज हम? माया को जीतने वाले भी और हर काम में विजयी। कैसे बनेंगे? जब हमने अपने को बिजी रखा, दोनों रीति से बिजी रखा, दोनों कौन से? स्थूल और सूक्ष्म। सूक्ष्म में क्या है? थॉट, इधर उधर का थॉट नहीं चलाना। और स्थूल में भी, प्रैक्टिकल में भी ऐसा काम ही ना करो जो आपको प्रॉब्लम आए। स्थूल में भी ध्यान रखो और अंदर सूक्ष्म में भी ध्यान रखो। तो दोनों में क्या करना है? बाबा जैसे कहते हैं ऐसे अपने को हमेशा बिजी रखेंगे तो क्या बन जाएंगे? माया जीत विजयी। बाबा ने कहा स्वयं को सेवाधारी समझ, मैं सेवाधारी हूं। अपनी रुचि उमंग से सेवा में बिजी रहो तो माया को चांस ही नहीं मिलेगा। जब संकल्प से, बुद्धि से, चाहे स्थूल कर्मना से फ्री रहते हो तभी तो माया चांस ले लेती है। लेकिन स्थूल और सूक्ष्म दोनों ही रीति से और खुशी खुशी से सेवा में बिजी रहो तो खुशी के कारण माया सामना करने का साहस रख ही नहीं सकती। इसलिए स्वयं ही टीचर बन बुद्धि को बिजी रखने का डेली प्रोग्राम बनाओ तो माया जीत विजयी बन जाएंगे। ठीक है ना? इतना बाबा जो आपको सम्मान में रखता है, इतना बिजी रखो कि व्यर्थ के लिए कोई गुंजाइश ही ना रहे। उसके लिए क्या करो? स्लोगन है निश्चय, बाबा पे विश्वास, अपने पे विश्वास, परिवार पे विश्वास, ड्रामा पे विश्वास। तो निश्चय और फलक से, नशे से कहो, निश्चय और नशे से फलक से कहो, क्या कहना है? बाबा मेरे साथ है तो माया समीप आ ही नहीं सकती। कहते हैं ना मेरा बाबा प्यारा बाबा, जब मेरा बाबा तो उसको पर्सनल साथ में रखो ना, तो मेरा बाबा मीन्स वैल्यू बेस्ड, उस वैल्यू को अपने साथ रखो, पवित्रता को अपने साथ रखो, आत्मिक प्रेम को अपने साथ रखो, शांति को अपने साथ रखो, तो माया समीप, काम क्रोध लोभ मोह का समीप आ ही नहीं सकते। ओम शांति।